Suppose कि ये एक bike है और ये मेरी bike है और इस bike की fuel consumption है 35 km per litre यानि ये bike एक litre में 35 km का distance cover करती है और एक litre petrol की price है 250 rupees Now moving towards the formula जो है fuel cost is equal to fuel consumption multiply by fuel cost per litre multiply by distance travel Remember fuel consumption is 35 km per litre and fuel cost per litre is 250 rupees Suppose वजहत एक teacher है वो एक school में भी बढ़ाता है और home tuition भी बढ़ाता है School में उसकी salary है 22,000 rupees और home tuition में salary है 35,000 rupees School में students की strength है 86 और home tuition में students है 3 School में सिर्फ Sunday की चुटी मिलती है और home tuition में Saturday और Sunday की चुटी मिलती है School में working hours है 7 और home tuition में working hours है 2 अब अगर school के 7 hours को multiply करें 6 days के साथ तो working hours निकलेंगे 42 which is weekly hours इसी तरह tuition के 2 hours को multiply करें 5 days के साथ तो working hours निकलेंगे 10 जो के weekly hours है similarly 42 hours को अगर multiply करें 4 weeks के साथ तो working hours निकलेंगे 168 और 10 hours को 4 weeks के साथ multiply करें तो working hours निकलेंगे 40 जो के monthly hours है अब हम निकालेंगे distance per day, per week और per month लेकिन distance निकालने से पहले हम थोड़ी सी लहोर की सेर करते हैं हमारी जर्नी शुरू होगी township से और खतम होगी शादमान मैं अपने सफर का गास township से करूँगा जो कि शादमान तक होगा और फिर शादमान से आपको मुक्तलिफ जगों की सेर करवाते हुए हम वापस township की जानिब अपने सफर का इकताम करेंगे और इस दोरान जितना सफर हम तैय करेंगे वो तकरीबन होगा 34 किलो मीटर करेंगे वो तैय करेंगे वो तैय करेंगे स्कूल का टोटल डिस्टंस है 6 किलो मीटर और टूइशन का टोटल डिस्टंस है 34 किलो मीटर जो के एक दिन का डिस्टंस है इसी तरह स्कूल के एक वीक का टोटल डिस्टंस है 36 किलो मीटर और टूइशन का 170 किलो मीटर और स्कूल के एक मन्त यानि 4 weeks का total distance है 144 km और tuition का है 680 km school की total salary पर month है 22,000 रूपीज और tuition की salary है 35,000 रूपीज तो school की total salary per day कैसे निकलेगी 22,000 रूपीज को 24 days पर divide करके जो के निकलेगी 916 रूपीज ऐसे ही home tuition की salary निकलेगी 1750 रूपीज ठीक ऐसे ही salary पर और निकलने के लिए total salary यानि 22,000 को divide करेंगे total working hours यानि 168 hours और वो निकलेगी 130 रूपीज और tuition की निकलेगी 875 रूपीज अब हम निकालेंगे fuel cost per day, per week और per month लेकिन fuel cost निकालने से पहले मैं आपको बता चुका हूँ अपने bike की fuel cost consumption जो है 35 km और fuel cost per liter जो है 250 रूपीज school का fuel cost per day निकालने के लिए fuel consumption यानि 35 km पर लीटर को multiply करेंगे fuel cost per liter यानि 250 रूपीज के साथ और multiply करेंगे एक दिन के total distance के साथ जो है 6 km और जो के निकलेगा 52 रूपीज ठीक ऐसे ही tuition के एक दिन का fuel cost निकलेगा 297 रूपीज यानि एक दिन का fuel cost है तकरीबन 300 रूपीज ऐसे ही tuition के एक वीक का fuel cost निकलेगा 315 रूपीज और home tuition का fuel cost निकलेगा 1487 रूपीज और बिल्कुल ऐसे ही पर मन्त स्कूल का फ्यूल कोस निकलेगा 1260 रूपीज और होम टुईशिन का निकलेगा 5950 रूपीज कऑ रूपीज गि gods ही पिंग 930 रूपीज और होम टुई जानसड कोस निकलेगा 1260 रूपी द stability अपुब है तो बिलेगा 610 रूपीजय कोस निकलेगा 2.2 क dual बッके ऑल यक ककलेगा 2.2 stars sir